मध्यप्रदेश में कई ऐसी हाई प्रोफाइल सीटे हैं जहां पर दो दिगजों के बीच कांटे के लड़ाई है हारेगा तो दिगज ही और चुनाव जीतेगा तो दिगज ही चुनाव जीतेगा बुधानी सीट से सियम शिवराज सिंग चुनावी मैदान में है यहां से वो 2003 से लगातार चुनाव जीते आ रहे हैं वही कॉंग्रेस ने शिवराज को घेरने के लिए पूर्व के इंद्रिय मंत्री अरुन यादव को चुनाव मैदान में उतारा है अरुन यादव मध्यप्रदेश के पूर्व उपमक्य मंत्री सुभाश शियादव के बेटे हैं श्रिपुरी सीट से मौझूदा बीजेपी विधायक यशोधरा राजे सिंधिया मैदान में हैं यशोधरा राजे यहां से तीन बार से विधायक हैं वहीं कॉंग्रेस से सिद्धार्थ लणा चुनावती दे रहे हैं हाई प्रोफाइल सीटों में चुरहट भी है यहां से दिवंगत कॉंग्रेस नेता अरजुन सिंग के बेटे अजे सिंग पिछली पांच बार से विधायक हैं और इस बार भी चुनावी मैदान में हैं अजे सिंग को बीजे पी के शरदेंदू तिवारी चुनावती दे रहे हैं 2008 के चुनावों में भी दोनों आपस में टकरा चुके हैं रागावगड से दिविजे सिंग के बेटे जैवर्धन मैदान में हैं रागावगट सीड से दिविजय सिंग 1977 से चुनाव जीतते आ रहे हैं लेकिन इस बार उन्होंने अपने बेटे जैवर्धन को यहां से उतारा है लहार सीड से पूरु मंत्री डॉक्टर गोविन सिंग कॉंग्रिस के टिकट परमैदान में हैं तो वहीं बीजेपी से रसाल सिंग चुनावती दे रहे हैं लहार कॉंग्रिस का गड़ है और यहां से गोविन सिंग पिछले 30 सालों से विधायक है भूठपूर से कॉंग्रिस के दिगज नेता सुरेज पचारी और मौजूता बीजेपी विधायक सुरेंद पाटवा के बीश टक्कर है पचारी छे बार राज्यसवा सांसद रह चुके हैं तो सुरेंद्र पूर मुख्यमंत्री सुंदरलाल पटवा के भतीजे हैं इस बार के चुनाव में शिवराज सरकार के करीब 14 मंत्रियों की किसमत भी दाव पर लगी है शिवराज के मंत्रियों को विपक्षी प्रतियाक्षी से कड़ी टक्कर मिल रही है और यही कारण है कि मंत्रियों को हार का डर सता रहा है शवराज सरकार के स्वास्थ मंत्री रुस्तम सिंग मुरैना से चुनावी मैदान में है जिने कॉंग्रेस के टिकट पर रगुराज सिंग कसाना टकर दे रहे हैं तो वहीं गौलियर से मंत्री जैभान सिंग पवया को कॉंग्रेस के प्रदुमन सिंग से कड़ी चुनावी मिल रही है बताया जा रहा है कि जनता पवया के दुर्वेवार से खासी नाराज है मंत्री नारायन सिंग कुषवाहा गौलियर दक्षन सीट से मैदान में है और उन्हें कौंग्रेस के प्रवीन पाठक चुनावी रहे है वहीं बीजेपी से टिकट नहीं मिलने से बागी हुई सुश्मिता गुपता भी नारायन सिंग के खिलाव बिगुल फोक चुकी है मंत्री जैन्त मलेया दमो से एक बार फिर चुनावी रण में है मलेया के खिलाफ कौंग्रेस ने राहुल लोधी को मैदान में उतारा है तो वहीं बीजेपी से टिकट नहीं मिलने से नाराज पूरु मंत्री राम किर्शन कुस्मरिया भी चुनावी मैदान में ताल ठोक रहे है जिसके कारण जेंत मलेया की जीत का समी करण बिगड़ गया है खुरई विधान सभा से शिवराज के मंत्री भुपेंद्र सिंग भी चुनावी मैदान में है तो वहीं कौंग्रेस के पूरु विधायक अरुणोदर चौवे को मैदान में उतारा है रीवा से राजेंद्र शुक्ल पिछले 15 सालों से विधायक है और इस बार भी इसी सीट से ताल ठोक रहे है शुक्ल के खिलाफ कॉंग्रेस ने बीजेपी छोड कॉंग्रेस में शामिल हुए पूरु विधायक अभेमिश्रा को ठिकट दिया है बालाघाट से मंत्री गौरिशंकर बिसेन चुनाव लड़ रहे हैं तो वही कॉंग्रेस से विशेश्वर भगत चुनावी मैदान में है सपा के टिकट पर कद्दावर नेता अनुभा मुजारे के उतरने के बाद मुकावला यहां त्रिकोर्डनिय हो गया है होश्रेंगाबाद से विधानसभाध्यक्ष सीता रमन शर्मा चुनाव लड़ रहे हैं तो वहीं कॉंग्रेस ने बीजेपी छोड़ कर आए पूरु मंत्री सर्तास सिंग को टिकट दिया है सर्तास सिंग को राजनीती का आजय खिलारी माना जाता है बेरो रेपोर्ट जी मीडिया